हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? तो बहुत सारे हमारे भाइयों का comment आता है, अगर वो दुबई आना चाहते हैं, दुबई में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना चाहते हैं तो उसका कितना खर्चा आएगा, क्या क्या प्रोसीजर होगा। तो हमारे भाई बैठे हैं जिन्होंने अभी रिसेंटली ड्राइविंग का लाइसेंस बनवाया है, तो वो पूरी डिटेल आपको बताएंगे यहाँ पर किस तरीके से आप लोग आते हैं। अगर कहीं इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश से यहाँ पर ड्राइविंग की जॉब के लिए आते हैं तो आपको ड्राइविंग लाइसेंस किस तरीके से मिलेगा, क्या क्या प्रोसीजर होगा, कितना कॉस्ट आएगा, कितना खर्चा आएगा, तो पूरी डिटेल हमारे भाई जो हैं वो बताएंगे। तो आप बताइए।
हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे। तो यहाँ का जो ड्राइविंग लाइसेंस होता है वो लाइसेंस कुछ इस तरीके का होता है और यहाँ के लाइसेंस की जो वैल्यू है वो बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि अगर यहाँ का लाइसेंस आपके पास है तो समझ लीजिए आपके पास बहुत, आप बड़े आदमी हैं ये कह लीजिए, क्योंकि लाइसेंस अगर आपके पास है तो 2000 से लेके 3000, 3500 दिरहम आप सैलरी आराम से आपको मिलेगी। स्टार्टिंग सैलरी है ये 2000 से स्टार्टिंग सैलरी अगर आपके पास लाइसेंस है।
स्टार्टिंग।
लेकिन यहाँ का लाइसेंस बनाना बहुत ज़्यादा दिक्कत है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा पैसा लगता है, क्योंकि जो यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाती है वो 40 से 50 दिन, 60 दिन, 2 महीने, मतलब इस तरीके से वो ट्रेनिंग दी जाती है। प्लस जो अगर इंडिया की बात करें तो लगभग 1 से 1.5 से 2 लाख रुपए तक लगते हैं मिनिमम। कम से कम 1 लाख से लेके 2 लाख आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा, प्लस अपना टाइम देना पड़ेगा और जितनी चीज़ सिखाते हैं वो सीखना पड़ेगा, तब जाके आपको ये हासिल होगा। इतनी आसानी से तो कोई भी चीज़ नहीं होती, पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। फर्स्ट कुछ कंपनियां होती हैं जो अच्छी कंपनियां होती हैं वो खुद बना के देती हैं, सारा पैसा लगाती हैं, सब कुछ करती हैं। सेकंड, अगर आप मतलब वो कोई कंपनी नहीं दे रही, आपको खुद बनाना है, तो सबसे पहले पहले तो एनओसी थी, मतलब जहां आप काम कर रहे हैं जो स्पॉन्सर है उसकी सिग्नेचर चाहिए थी। जब से ये कोरोना स्टार्ट हुआ है तब से वो सिग्नेचर नहीं चाहिए, सिर्फ आप खुद भी कभी भी किसी टाइम ओपन कर सकते हैं फाइल।
यहाँ की गवर्नमेंट, पहले ऐसा होता था कि अगर आप लोग ड्राइविंग के लिए अप्लाई करते थे तो यहाँ के जो अरबाब होता था उसकी एनओसी चाहिए होती थी, बट जब से कोविड आया है तो यहाँ की गवर्नमेंट ने एक अ, हम लोगों के लिए एक ईज़िली बना दिया है कि अब उसके लिए आप लोग कोई भी यहाँ पर ईज़िली लाइसेंस बनवा सकता है, उसके लिए अब एनओसी की ज़रूरत नहीं है। तो अब ज़्यादातर लोग यहाँ पर ड्राइविंग के काम पर आ रहे हैं और ईज़िली यहाँ पर लोग लाइसेंस बनवा रहे हैं, क्योंकि अब एनओसी की ज़रूरत है नहीं लोगों को, तो वो अपने खर्चे पे अपने खुद के दम पर ईज़िली जो है लाइसेंस बनवा सकते हैं। बट यहाँ पर जो ट्रेनिंग होती है वो ज़्यादा हार्ड होती है ड्राइविंग के, वो भी ये बताएंगे।
वो एनओसी मतलब जिसके पास आप काम कर रहे हैं वो जब परमिशन देगा तब आप बना सकते हैं, लेकिन लोग परमिशन नहीं देते थे।
हम्म। हम्म।
क्यों? क्योंकि वो सोचते थे अगर हम परमिशन दे देंगे, ये लाइसेंस बना लेगा तो ये हमारे पास से चला जाएगा, दूसरी जॉब देखेगा, तो इसीलिए वो पहले नहीं देते।
हम्म।
लेकिन अब यहाँ की गवर्नमेंट ने कहा है कि ऐसा कुछ नहीं है, आप अपनी मर्ज़ी से कभी भी बनवा सकते हैं, किसी की कोई सिग्नेचर नहीं चाहिए।
हम्म।
ये अच्छा है हम लोगों के लिए, अपने फ्यूचर के लिए। सपोज़ यहाँ हमारी सैलरी एक हज़ार है और हम लाइसेंस बनाएंगे तो दो हज़ार, क्योंकि हम लोग यहाँ पैसे के लिए आए, इसलिए ये बहुत अच्छा हुआ है हम लोगों के लिए। और इसमें सिंपली कुछ नहीं करना है, पहले आप आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी कॉपी चाहिए, जैसे कि दो पासपोर्ट की कॉपी और आपकी आईडी की कॉपी और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, चार फ़ोटो चाहिए और बस इतना चाहिए। फिर जो आपका वीज़ा है वो वीज़े की कॉपी चाहिए। फिर आप जाके टाइपिंग सेंटर, तो आपको पता ही होगा टाइपिंग सेंटर होते हैं, वहाँ से जाके आप अपनी फ़ाइल सबमिट कर सकते हैं, क्योंकि सारे डॉक्यूमेंट्स वो सबमिट करेंगे। वो वहाँ से विद आपको सबसे पहले आइस टेस्ट भी करवाना है, वो भी हंड्रेड दिरहम का होता है आइस टेस्ट। उसके बाद आइस टेस्ट लेके जब वहाँ आप जाएंगे और थ्री फिफ्टी आपकी जो है वो वहाँ टाइपिंग सेंटर की फ़ीस होगी। वो लोग वो आपके डॉक्यूमेंट्स वहाँ सेंड करेंगे पुलिस स्टेशन में, क्योंकि यहाँ की जो पुलिस है वो पहले अप्रूव करेगी कि आपके ऊपर कोई केस तो नहीं है, आप अच्छे इंसान हैं, कोई कुछ भी कोई मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं है।
कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं है।
जब वो अप्रूव करेगी, वो दो तीन दिन में अप्रूव कर देती है, क्योंकि सारा बायोडाटा आपका चेक करने के बाद फिर वहाँ से आपकी अपॉइंटमेंट जाएगी, वहाँ से वो अपॉइंटमेंट देंगे, कौन सी तारीख है, कौन सी टाइम है, उस डेट में उस टाइम में आपको वहाँ पहुँचना है। उस पहुँचने के बाद वो जो वहाँ पर फर्स्ट डे होता है, पहुँचने के बाद वो वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, एक हज़ार छः सौ दिरहम कुछ वो लोग लेते हैं, वो क्लास के ऊपर डिपेंड करता है। फिर यहाँ पर क्लास भी दो टाइप की होती है, एक होती है वीआईपी और एक होती है इसी नॉर्मल। वीआईपी मीन्स जिसके पास जॉब के लिए टाइम नहीं है, वो रोज़ नहीं जा सकता है, तो वो हफ्ते में एक दिन जा सकता है, हफ्ते में वो एक हफ्ते का चीज़ एक हफ्ते में सीख सकता है।
हम्म।
मतलब पर डे एक क्लास होता है चालीस मिनट का, पर डे आप ले रहे हैं तो आठ क्लास हो गए एक हफ्ते में, वो एक हफ्ते में एक दिन चालीस क्लास। लेकिन वीआईपी की फ़ीस थोड़ी ज़्यादा है, लाइक नॉर्मल की है सिक्सटी फाइव दिरहम एक क्लास की और वीआईपी की है वन हंड्रेड फाइव, एक सौ पाँच ऐसे ही कुछ। तो क्योंकि ये बढ़ती घटती रहती है इसलिए कंफर्म नहीं।
हम्म।
जब हमने बनाया था तब वो सिक्सटी फाइव थी नॉर्मल की और वीआईपी की थी एक सौ पाँच। वो जब आप वहाँ पर वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आप पे करेंगे और टोटल आपको वहाँ पर लगभग तीन हज़ार आठ सौ, अरे चार हज़ार आपको वहाँ देने हैं, लेकिन फर्स्ट डे आप जब जाएंगे तो एक हज़ार छः सौ वो तो आपको ज़रूर देने हैं। उसके बाद जो पेंडिंग आपका रह गया है वो आप कभी भी दे सकते हैं, दस दिन के बाद, पंद्रह दिन के बाद। ये बहुत अच्छी चीज़ है, या जब आपको सैलरी मिले तब आप दे सकते हैं, नो इशू।
तो आपकी ट्रेनिंग वहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। फर्स्ट आपको सिग्नल टेस्ट मीन्स कितने जो भी सिंबल होते हैं, स्टॉप का, गिव वे का, मतलब हम लोग को कहाँ रुकना है, क्या कौन सा निशान किस चीज़ का है, ये सब सिखाते हैं।
जो रूल्स होते हैं।
जो रूल्स होते हैं यहाँ के, जो मतलब इंटरनेशनल रूल्स जो होते हैं वो। और हाँ, सबसे अच्छी बात ये है कि यहाँ का जो लाइसेंस है वो बहुत सारी कंट्रियों में कर, चलता है। जैसे कि जितनी अरब कंट्री हैं, Saudi, Dubai, Kuwait, Qatar, Oman, सब कहीं चलता है, प्लस यूके वगैरह में भी चलता है। कुछ लाइक फिफ्टी कुछ बहुत सारी कंट्रियों में चलता है ये, और वैलिड है। आप कहीं भी जाएंगे इसी लाइसेंस के साथ आप ड्राइव कर सकते हैं। इसीलिए इंटरनेशनल जितने भी सिंबल हैं, जितने भी साइन हैं, जितने भी निशान हैं, जितने भी चिन्ह हैं, ये लोग सिखाते हैं, बताते हैं, और विद कंप्यूटर और हर तरीके से। वो तीन दिन की ट्रेनिंग होती है, वो तीन क्लास, वो तीन दिन सिखाने के बाद टेस्ट लेते हैं कि आपने सीखा या नहीं सीखा। फिर उसके बाद ये आप जब ये टेस्ट पास कर लेंगे तो डायरेक्ट आपको कार में लेके आएंगे, गाड़ी में लेके आके सिखाना स्टार्ट कर देंगे। अगर आपको ड्राइव आती है तो फर्स्ट डे से आप स्टार्ट करेंगे, अगर आपको ड्राइव नहीं आती है तो वो लोग बताएंगे कैसे क्या चलाया जाता है, कैसे क्या होता है। लेकिन बस ये है, आपको अच्छे विद पॉजिटिव माइंड और पूरा ध्यान उसमें देना है, अच्छे से सीखना है, क्योंकि जितना आप लेट लगाएंगे उतना पैसा आप, आपका ज़्यादा जाएगा। पैसा इसमें बहुत लगता है। चार हज़ार सिर्फ यहाँ की फ़ीस होती है, प्लस आपका आना जाना, टैक्सी वगैरह वगैरह, और और भी सारे खर्चे होते हैं छोटे छोटे। जैसे कि अगर आपने टेस्ट फेल किया तब वो एक टेस्ट फेल किया लगभग छः सौ दिरहम, और इसलिए आप बहुत ज़्यादा ध्यान से। और अगर आपको ड्राइव नॉर्मली कहीं आपने कभी भी चलाया है, आपके पास लाइसेंस नहीं है लेकिन आपने चलाया है, लाइसेंस नहीं है India का या बांग्लादेश का या पाकिस्तान का या कहीं का भी जहाँ के आप हों, तो वहाँ से आपको सिक्स फोर्टी क्लास देंगे। अगर आपके पास लाइसेंस है तो वो थर्टी फाइव क्लास देंगे, और एक क्लास की फ़ीस सिक्सटी फाइव है। इसीलिए आप कन्वर्ट कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, काउंट कर सकते हैं कि कितना क्या होगा। लेकिन टोटल छः हज़ार दरहम से लेके आठ हज़ार दरहम तक लगता है। अगर आप पास कर रहे हैं फर्स्ट अटैम्प्ट में, पहली बार में अगर आप पास कर रहे हैं तो छः हज़ार दरहम आपका लगेगा। अगर फेल किया एक बार तो उसमें ऐड कर दीजिए आठ सौ दरहम। ऐसे ही जितनी बार आप फेल करते रहेंगे उसमें आप ऐड करते रहिए। इसलिए अगर आप लाइसेंस बनाना चाहते हैं, हर इंसान बना सकता है, बस आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए, वीज़ा होना चाहिए और आपकी आईडी। हर इंसान बना सकता है, कोई नहीं है। और आपको ड्राइव नहीं भी आती, नो प्रॉब्लम, वो लोग आराम से अच्छे से बहुत केयरफुली सिखाते हैं, बस आपको अच्छे से सीखना है। और अगर आप लाइसेंस बनवा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि एक लाइसेंस यहाँ की इतनी वैल्यू है, एक समझ लीजिए डिग्री की तरीके से, जैसे कि आप वहाँ आप डॉक्टर हैं या ग्रेजुएट हैं, या लाइसेंस की कीमत, लाइसेंस की वैल्यू सेम एक डिग्री की तरीके से है। लाइसेंस अगर आपके पास है तो स्टार्टिंग सैलरी दो हज़ार से स्टार्ट है, दो हज़ार, दो हज़ार पाँच सौ, तीन हज़ार, वो धीरे धीरे इंशाल्लाह बढ़ती रहेगी आपके एक्सपीरियंस के हिसाब से।
सो, हम तो यही कहेंगे आप अगर लाइसेंस बनाना चाहते हैं कुछ भी ना सोचिए, क्योंकि लोगों के दिमाग में ये बहुत सारी बातें आती हैं, लाइसेंस बनाना बहुत मुश्किल है, ये है, ऐसा कुछ नहीं है। सिंपली आप जाइए, सिर्फ आपको 40 दिन देने हैं, हफ्ते में जो एक छुट्टी रहती है उस दिन नहीं जाना है, 40 दिन आपको देने हैं प्लस पैसे लगने, दूसरा कोई भी टेंशन नहीं है। आप अच्छे से जाइए, आराम से देखिए। अगर आप लाइसेंस बना रहे हैं तो लॉन्ग लाइफ के लिए यहाँ बहुत बहुत अच्छा है, बहुत ही ज़बरदस्त। फिर आप जब लाइसेंस बना लेंगे तो हमारे भाई कहीं भी जो ऑप्शन है वो आपके भाई बताते रहेंगे, शेयर करते रहेंगे। बस आप उनको जो है लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और फॉलो करते रहिए, ताकि वो जो है आप तक अपनी वैकेंसी या कोई भी नॉलेज या यूएई से मतलब दुबई से रिलेटेड कोई भी नॉलेज आप तक बता सके, आपको आप तक वो पहुंच सके। इसलिए सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़, और घंटे का बटन भी दबा दीजिए, क्योंकि ये जब भी कोई वीडियो डाले सीधा आपके पास रुके, कहीं रुके ना।
तो गाइस देखा ना आपने भाई ने किस तरीके से पूरी डिटेल को किस तरीके से पूरी आप लोग को पूरा पूरा प्रोसीजर बताया। तो आई होप आप लोग के ये सब समझ में आ गया होगा। तो अब मुझे बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, बस आप लोग अपने आप पे फोकस रखिए, अपने आप को कॉन्फिडेंट रखिए। तो बस थैंक यू.